दंगल टीवी के शो Brij ke Gopal के जरिए राधा बनी Actress Manul Chudasama को काफ़ी पसंद किया गया। तो चलिए जानते हैं टेलीविज़न Actress Manul Chudasama की जीवन की कहानी कैसी रही है, ये टेलीविज़न इंडस्ट्री में कैसे आई। Manul Chudasama का जन्म 1998 में मुंबई महाराष्ट्र में हुआ। ये हिंदू धर्म से बिलोंग रखती हैं। इनके पिता का नाम है ब्रिजेश चुडासमा, तो वहीं इनकी माता का नाम है रूपल चुडासमा। इनके परिवार में इनका एक छोटा भाई भी है। Manul Chudasama को बचपन से ही एक्टिंग का शौक था। इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी की Thakur college of science and commerce से। इसके बाद इन्होंने टेलीविज़न इंडस्ट्री में काम करने की सोची। मनुल ने अपने करियर की शुरुआत की कुछ टीवी कॉमर्शियल से। कुछ समय तक कॉमर्शियल में काम करने के बाद इनको पहला रोल मिला स्टार भारत के शो Ek Thi Rani Ek Tha Ravan में, जिसमें कि इन्होंने रानी का रोल किया और पहले ही शो में इनको लीड रोल करने का मौका मिला था। पहले ही शो से मनुल को अच्छी खासी पहचान मिल गई। मनुल को फिलहाल टेलीविज़न इंडस्ट्री में कुछ ही समय हुआ है। इन्होंने कुछ ही शोज़ में काम किया। Ek Thi Rani Ek Tha Ravan शो के बाद ये नजर आई सब टीवी के शो Tenali Rama में, जिसमें कि इनको राजकुमारी अमरापली का किरदार निभाने का मौका मिला। इस किरदार में भी इनको काफ़ी पसंद किया गया। इनके अलावा इन्होंने दंगल टीवी के धार्मिक शो Brij ke Gopal में राधा का रोल किया है। इसमें लीड रोल करके भी इनको काफ़ी पहचान प्राप्त हुई। Manul Chudasama ने ग्रेजुएशन तक अपनी पढ़ाई की है और ये फ़िलहाल सिंगल हैं। तो कुछ ऐसी है Manul Chudasama के जीवन की कहानी। आपको इनका कौन सा शो पसंद है हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।